जय श्री कृष्ण। आज हम बनाएंगे chana dal dhokla. ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। इसे दही और पुदीना की चटनी के साथ खाइए, बहुत टेस्टी लगता है। आप इस तरीके से एक बार बना के देखिए, ढोकला कभी भी ख़राब नहीं होगा और बहुत ही टेस्टी बनेगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए लिया है एक कप chana daal. chana daal को धोकर, दो तीन पानी से धोकर इसे हमने चार घंटे के लिए भिगा दिया है। अगर रात में भिगाना है तो रात में भिगा दीजिए और रात भर भीगने दीजिए इसे। ये देखिए चार घंटे में ये अच्छे से फूल गई है। अब हम इसे मिक्सी के जार में डालकर पीस लेंगे। सारा का सारा इसमें डालकर और थोड़ा सा पानी डालेंगे, बहुत थोड़ा सा, बहुत हल्का सा पानी डालकर इसे हम पीस लेंगे। ज़्यादा पानी डालना नहीं है, इसे गीला नहीं करना है, बस इतने में ये अच्छे से पिस जाएगी। इसे पीसने के बाद इसमें डालेंगे आधा कप दही। एक कप chana daal में आधा कप दही डाला है। अब इसमें साथ ही में डालेंगे नमक। नमक डालकर इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। दही और chana daal को अच्छे से फेंटते हुए मिलाना है। क्या अच्छे से मिलाएंगे इसे, नीचे से उठाते हुए पूरा अच्छे से हम इसे मिला लेंगे। इसे अच्छे से फेंटने के बाद हम इसे ढककर रख देंगे। सात से आठ घंटे के लिए इसे फर्मेंट होने के लिए रख देंगे, तभी हमारा ढोकला अच्छे से फूलेगा और बहुत ही अच्छा बनेगा। इसे रात में पीस कर रख दीजिए, रात भर में आराम से ये फर्मेंट हो जाएगा। इसको रख देंगे। अब हम बना लेंगे दही की चटनी। इसके लिए लिया है हरा धनिया, थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा काला नमक, हरी मिर्ची और इसमें बहुत थोड़ा सा पुदीना डाला है। आठ से दस पत्तियां हैं बस, इतना ही डालना है, ज़्यादा पुदीना नहीं डालना है। और थोड़ा सा पानी डालकर इसे हम पीस लेंगे। बहुत थोड़ा सा पानी डालकर पीसना है। पीसने के बाद अब इसमें हम मिलाएंगे आधा कप दही। आधा कप दही मिलाने के बाद इसे हम बस एक चक्कर घुमाएंगे मिक्सी में। बस एक चक्कर घुमाना है, ज़्यादा नहीं फेंटना है। मुझे दही कम लग रहा था इसलिए एक बड़ा चम्मच दही और डालकर इसे एक चक्कर और घुमा लिया है। बस ज़्यादा फेंटना नहीं है, नहीं तो दही से क्रीम निकल आएगा। बस एक चक्कर घुमाना है। हमारी चटनी बनकर तैयार है। इसमें मिला देंगे थोड़ा सा नमक। बस ये चटनी तैयार है। बहुत ही टेस्टी चटनी लगती है ये ढोकले के साथ। अब एक कढ़ाई में हमने पानी गर्म करने को रख दिया है। अब एक पैन को घी से हम ग्रीस कर लेंगे, इसको चारों तरफ लगा लेंगे। अब chana daal में हम एक पाउच इनो डालेंगे और इनो डालकर अच्छे से इसे एक ही डायरेक्शन में मिला लेंगे। एक ही डायरेक्शन में घुमाएंगे इसे और नीचे से उठाते हुए अच्छे से इनो पूरे पेस्ट में हम मिला लेंगे।
देखिए इस तरह से अच्छे से मिला लेंगे इसे पूरे में, नीचे से उठाते हुए, ताकि नीचे तक अच्छे से मिल जाए। ठीक है, अच्छे से फूल गया है पूरा पेस्ट हमारा। इसमें अच्छे से बबल्स आ गए हैं, बहुत ही अच्छा फूलेगा ये ढोकला। अब इसको उसी पैन में हम डाल लेंगे सारा का सारा। सारा इसमें डालकर इसको हल्का सा बराबर कर लेंगे ठोक कर और इसमें रख देंगे कढ़ाई में। कढ़ाई में नीचे एक स्टैंड लगाया है पानी डालकर और उसमें स्टैंड के ऊपर हम अपना ढोकला रख देंगे और इसे ढक देंगे 20 से 25 मिनट के लिए। 25 मिनट बाद मैंने चाकू लगा के देखा तो हल्का सा गीला था, इसलिए इसे 5 से 10 मिनट के लिए और ढका है। 5 से 10 मिनट के बीच में ही फिर से देखा है तो ये अच्छे से हो गया है। अब हम इसे निकाल लेंगे। निकाल कर चा ठंडा होने के बाद चाकू से चारों तरफ से इसे निकाल कर ऐसे ठोकेंगे और ये हमारा आराम से निकल आएगा। ये देखिए कितना अच्छे से फूल गया है, अच्छे से पक गया है, ये बिल्कुल भी गीला नहीं है, बहुत ही स्पॉन्जी बना है। कि सारे के पीस ऐसे काट लेंगे। ये देखिए अंदर से कितना जालीदार है, एकदम स्पंजी है, बहुत ही अच्छा बना है ढोकला। अब एक कढ़ाई में सरसों का तेल लेंगे दो चम्मच, इसमें सरसों के दाने डाल देंगे। इसके बाद इसमें डालेंगे करी पत्ते, हरी मिर्ची, बीच से चीरा लगा के हरी मिर्ची डाली है, और इसमें डालेंगे आधा ग्लास पानी। पानी को अच्छे से खौला लेंगे। जब पानी खौलने लगेगा तो इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच चीनी। दो बड़े चम्मच चीनी ली है, आधा नींबू का रस, क्योंकि हमारा ढोकला पहले से ही थोड़ा खट्टा था, धनिया की पत्तियाँ, और इसे अच्छे से चला लेंगे। और फिर ये पानी खौलने के बाद हम अपने ढोकले के ऊपर डाल देंगे। इस सारा का सारा पानी इसे ढोकले के ऊपर डाल देंगे। अंदर तक पूरा जूसी हो जाएगा और बहुत ही टेस्टी लगेगा। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुआ है ढोकला। देखिए एकदम स्पंजी जालीदार बना है, बिल्कुल भी कहीं से कच्चा नहीं है, बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी है। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिए चटनी के साथ। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। एकदम मसालेदार बढ़िया बनकर तैयार है ये। Thank you.